भंडारे वाली कद्दू की सब्जी, जो कि मुझे हलवाई ने ही बताई थी एक बार, बिल्कुल वही स्वाद आता है इस तरीके से, कुछ अलग तरीके से बनाते हैं वो। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। इसके लिए मैंने एक किलो कद्दू लिया, जिसे मैंने पीसेस में कट कर लिया है, अच्छे से धो लिया है। बहुत ज़्यादा बारीक पीसेस आप ना कट करें कद्दू के। अब पानी बॉईल करने के लिए रख दिया था मैंने एक कढ़ाई में, इसमें ये कद्दू डाल दिया कटा हुआ, हल्दी डाल देंगे एक चम्मच और साथ में डाल देंगे नमक एक चम्मच। और अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इस कद्दू को पकाएंगे जब तक कि जो कद्दू है ना वो थोड़ा सा सॉफ्ट नहीं हो जाता। बहुत ही ज़्यादा मैश हमें कद्दू को नहीं करना है। सात से आठ मिनट हो गए हैं कद्दू को उबलते हुए, तो इस तरह आप चेक कर लें। अभी बिल्कुल परफेक्ट कद्दू है, इससे ज़्यादा इसको नहीं कुक होने देंगे। अब इसे उबलते हुए पानी में से हम निकाल लेंगे एक अलग बर्तन में। पैन में मैंने ऑयल गरम कर लिया है, इसमें डालेंगे मेथी। मेथी को आप 10 मिनट पहले पानी में भिगो कर रख दें, उसके बाद इसमें ऐड करें और बहुत ही अच्छे से आप मेथी को भून लें, जिससे कि इसका अच्छा फ्लेवर आए कद्दू में। मेथी हल्की गोल्डन हो गई है, इसमें डाल देंगे कद्दूकस करके अदरक और चार से पाँच कटी हुई हरी मिर्च और इन्हें भी भून लेंगे। अदरक और हरी मिर्च को भूनने के बाद इसमें डाली है मैंने थोड़ी सी हींग। हींग आप ज़रूर ऐड करें। और टमाटर डाल दिए हैं दो कट करके। नमक डाल देंगे इसी में ही हम टेस्ट के अकॉर्डिंग। ध्यान रखें उबालते टाइम भी हमने कद्दू को नमक डाला था, तो बहुत ज़्यादा भी ऐड ना करें। और टमाटरों को भी बहुत ही अच्छे से भून लेंगे। टमाटरों को मैंने थोड़ा थोड़ा मैश भी कर दिया है। अब इसमें मसाले डाल देंगे। एक चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर, एक से डेढ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर। इसमें कश्मीरी लाल मिर्च और तीखी लाल मिर्च मिक्स करके ऐड की है मैंने। बिल्कुल थोड़ा सा डालेंगे हल्दी पाउडर, क्योंकि हमने पहले भी डाला हुआ है उबालते टाइम हल्दी। आधी छोटी चम्मच लगभग डालेंगे काली मिर्च पाउडर, कसूरी मेथी डालेंगे एक बड़ा चम्मच और अच्छे से मिक्स करते हुए इन मसालों को कुछ सेकंड के लिए हम भून लेंगे। थोड़ा सा डाल देंगे इसमें पानी, क्योंकि इसमें दही डालना है और दही अगर आप पानी डाल देते हैं तो फटता नहीं है। एक चौथाई कप दही डाला है मैंने। अब मिक्स करते हुए इस मसाले को भी हमें भूनना है जब तक कि इससे ऑयल सेपरेट नहीं होने लगता। मसाले से ऑयल सेपरेट होने लगा है, बिल्कुल परफेक्टली भुन चुका है हमारा मसाला। इसमें डाल देंगे अब ये बॉईल किया हुआ कद्दू और अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
कद्दू एकदम सूखा सूखा ना बने, इसके लिए लगभग एक चौथाई कप मैं इसमें पानी भी ऐड कर दूंगी, क्योंकि एकदम सूखा सूखा कद्दू नहीं अच्छा लगता है। अब ढककर लगभग 10 मिनट के लिए इसे हम पकाएंगे लो फ्लेम पर और बीच-बीच में इसे मिक्स भी करते रहेंगे और हल्का सा स्पून से इस तरह से इसे मैश भी करते रहेंगे, मतलब थोड़ा-थोड़ा सा कट करते रहेंगे। बिल्कुल ज़्यादा मैश नहीं करती हूँ मैं, थोड़े-थोड़े पीसेस दिखने चाहिए इसमें कद्दू के, मुझे तभी अच्छा लगता है। अगर आपको बिल्कुल मैश किया हुआ पसंद है तो आप बारीक कर सकते हैं कद्दू को। लगभग सात से आठ मिनट के लिए कद्दू मैंने पका लिया है। इसमें डाल दूंगी अब मैं ये गुड़। गुड़ की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक चम्मच डाला है अमचूर पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला। साथ में डालूंगी मैं कुछ मखाने। अगर आप अंगूर ऐड कर रहे हैं ना तो उसे एक अंगूर को दो पीसेस में कट करके इसी टाइम पे ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अंगूर डालने से भी ना बहुत ही अच्छा खट्टा मीठा टेस्ट आता है, तो वो भी आप ट्राई कर सकते हैं। मेरे पास थे नहीं, इसीलिए मैंने ऐड नहीं किए हैं। अब अच्छे से मिक्स करेंगे और तीन से चार मिनट के लिए कद्दू को और पका लेंगे। अभी ये हमारी सब्जी बनकर तैयार है। लास्ट में इसके ऊपर हरा धनिया डालेंगे कट करके और अच्छे से मिला लेंगे। उसके बाद ये हमारी तैयार हो जाएगी भंडारे वाली गर्मा गर्म Kaddu ki sabji. आप ज़रूर ट्राई करके देखें, आप सारे तरीके भूल जाएंगे। और जैसे कि आपने देखा ये कुछ अलग तरीका है। कद्दू को छौंकते टाइम आप इसमें कुछ तेज पत्ते और थोड़ी दालचीनी भी ऐड कर सकते हैं। जब हमने अदरक और हरी मिर्च को भुना था उसी टाइम पे, उससे और अच्छा टेस्ट हो जाता है और खुशबू भी अच्छी आती है। तो ये तैयार हो गई गर्मा गर्म Kaddu ki sabji. पूड़ी के साथ ये बहुत ही टेस्टी लगती है।